शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झाले खुआ। झाले वडियोज के तो मिल्न न बेल वड़ के व अक्याव सक्राईब के लिए सब्सक्ला का झाले sucker दो झाले इन है झाले तो कर दो झाल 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 ये जहां जाता है अपने साथ भीड लेकर आता है अब ये नहीं पता कि ये भीड इसके पापा की शोहरत की वज़े से है या ये लोग सच में इसके दोस्त हैं ये ये बाट से वगी ये ये औ वो शिवा और नरेश की तरह बताने के लिए मेरे पास जादा कुछ नहीं है मेरे पापा बैंक में मैनेजर है तो ना ही मेरे पास शोहरत है ना ही दौलत मेरे सपने और इच्छाएं नरेश से बिलकुल अलग है मेरा सपना ये है कि मैं अपनी खोच से साबित करना चाहता हूं कि मार्स पर लाइफ है अबे अकल हम नरेश के बाप रामाकान का पिच्चर देखे बे क्या पिच्चर बनाया एकदम काड़क हिरोनिया इसे नाच रही थी मज़ा आगया हिला हिला के नाची बे वो नरेश का बापू नाचा बे एकदम मजेदार सही है तुन्हें मजे लिए नरेश हमेशा लड़ते ही रहते था मुझे समझ नहीं आया कि हम आखिर लड़ते क्यूं थे शाहिद ये मेरे इगो और उसके पैसे की बीच के लड़ाई थी मेरे खुशी की बस एक ही वजा है माया गिर गिर के उठती है उठ उठके जो गिरती है आखो को तुम्हारी रास चुपाना भी नहीं आता एक मुलाकात तो लाजमी है कि तुमसे मिलकर बहुत जगड़ना बाकी है तुम कहती हो तुम्हें मुझ से इश्क नहीं मगर आखे क्यों कुम्हारी थी फिर भी क्यों मुझे गुणरह करती है और अब भारी है मिस माया क्या की शिवा नीचे आऊ पूरा तो करने डेती माया कवीता कैसी लगी कुछ समझ नहीं क्या कुछ हम इसे μέ忽 में नहीं है क्या कोई बात नहीं तुम जौ आ अपनी माया तक पहुँच के लिए मैं उससे होकर गुजरता हूं जी चाहता है कि मैं उसे सीने से लगा लूँ और अपनी हसरते उसको पता दो जब माया को पहली बार देखा था तो मेरी सांसे मुझसे चुदा हो गई थी मैं हर सब्जेक्ट में 100% मार्क्स लाता हूं लेकिन माया ही एक ऐसा सब्जेक् वैसे माया पुलीस कमिशनर की बेटी है इसलिए मैं उसे प्रपोस करने से डगता हूं और शाहिद इसलिए मैंने उससे आज तक बात ही नहीं की हम जिसे पसंद करते हैं न हमें उसकी डाट में भी प्यार आता है उसका डाटना मुझे किसी गानी की तरह लगता है क्योंकि म स्कूल सावधान देर स्टूडेंट्स ना देर स्टूडेंट्स गुद्मानिंग आर वी आरेस इंटरनाशनल स्कूल इस गुए तो बीए नंबर वन स्कूल अमांग्स होल इंडिया इन्सब कारण है हमारे चात्र चात्राएं उनके माता-पिता और हमारे स्कूल के टीचर गर्ण जिनके सहयोग से ये सब संभव हो पाया है आज इस स्कूल की साखाएं पूरे भारत में हैं हमारे स्कूल के बच्चे हर जगे टॉप कर रहे हैं यह हमारे लिए और हमारे स्कूल के लिए बहुत ही गर्व की बात है मैं अपने सभी छात्र छात्राओं से यह रिक्वेस्ट करता हूं कि वो मल लगा कर अपनी पढ़ाई करें खास कर दस्वी और बारवी के बच्चे जिनके अभी एक्जाम्स ताजा ताजा आने वाले हैं मैं सभी बच्चों को अपने स्कूल के शिवा जिन्होंने दस्वी में टॉप किया था उनसे इंस्पिरेशन लेने का आग्रह करता हूं शिवा प्लीज कम टू दे स्टेंज शिवा पढ़ाय लिखाई में नहीं बलकि स्पोर्ट में भी अच्छा है और उससे हमें बहुत उम्मीदे हैं प्रिंस्पल एक नंबर का चापलूस है जब देखो तब शिवा की तारीफ करता रहता है और आदमी नहीं एक गिर्गिट है अनुल डे पर मेरे डाट की और मैं यह बताना चाहता हूं कि नासा ने शिवा को चुरा है इस साल कर स्पीश के लिए तालिया और जो से बती चाहिए ताकि इन तालियों की गूज नासा तक पहुँचे स्कूल के स्टुड़न ने सेटलाइट साइंस में एक नया मुकाम असिल किया है पर इसी रफतार से स्कूल के फॉर्म विके सर तो हमें अपनी खुद की प्रिंटरिंग परेंश खोलनी पड़ेगी सब अगर हमारे स्कूल को ISO सर्टिफिकेट मिल गया तो ऐसे दो बड़े स्कूल हम और खोल लेंगे मिस्टर गोविंद राम खोलेंगे सर बिलकुल खोलेंगे सर आईएसो के सारे मापदन हम अपनाते हैं सर पर पर क्या हमारे स्कूल में जो पीछे तूटी हुई दीवार है ना उ जुकी जोपलों के बीच आती है सर हमने ही अपनी स्निहमा लांगी है और इसका केस कोट में चल रहा है कुछ कीजिए यह बात है अब पहले काम कीजिए वह बना दिजिए अच्छा बाकी सब मैं संबाल लूँगा इसो का इंस्पेक्शन करीब है ध्यान रखिए कोई हाथ आगे करो यह सब मुझे पसंद नहीं है मुझे दर देने में बड़ा मजा आता है केट पूजा करने के अलावा कभी-कभी सरस्वती की पूजा भी कर लिया कर इससे तुम्हारा मोटा पेट और मोटी बुद्धी पतली हो जाएगी सर लग गई सर इसर लग गई सर नग लगई सर पैंसल रख सर मया श्री निवासन सर बुक क्याए मेमोरी ज़ अफ मिड़नाइट बुरी बैग सर लाइबरियी की बुक है वापस करने है वाट इस काल्ड आज तूपल्स इन डेटाबेस इन डेटाबेस मुझे यकीन है कि तुम्हें जवाब मालूम नहीं है लेकिन यह भी गैरंटी ही कि सवाल भी समझ नहीं आया होगा सेट ओफ रोज सेट ओफ रोज तुम यहां पर पढ़ने लिखने के लिए आती हो यह अश्लील किताबे पढ़ने के लिए नहीं डू यू अंडर्स्टैंड यह सर आ विल नॉट रपीट दिस नौ आम नॉट गव दिस जाओ जाके फाइन बर्दो सर प्लीज सर इससे अच्छा तो फाइन ही भर दूँ गो गो गाजिला गो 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 गाजिला साहिली जी आपका टाइम नहीं हुआ नहीं सर जब देखो तप फूसता रहता है और लड़कियों को घूरता रहता है माया को कैसे पटाओ बताता ही नहीं है वो मेरी तरफ देखती भी नहीं है यार तो पता करना उगो का पसंद है उसको बुक पसंद है बुक देके पटा उसको उसको उसे कौन सी किताब पसंद होगी अब हम लाइबिरेरी है का जो हमको पता होगा कौन बुक पसंद है डेविड बून्स डेविड बून का किताब लड़कियों को बहुत पसंद आता है अभे यह डेविट बून्स सिंगुलर है यह प्लूरल अभे सिंगुलर राशी किताब पे धान दे है उसकी किताबे रुमैंटिक होती है अच्छा डेवेट बून्स डेवेट बून्स डेवेट बून्स डेवेट बून्स इतनी किताबे के उठा रखी हैं लाइफ ओन मास युनेस्को में सब्मिट करने वाला हूं में या आर्टिकल इसलिए पढ़ रहा हूं कितनी महनत करता हूं जानती हो यह तो भावी नहीं दे रही है है माया डेविड बून की किताबे पढ़ती हो क्या लिखते हैं क्या वोकैबलेरी है उनकी डेविड बून मतलब अब वो क्रिकेट छोड़कर राइटर बन गया है कबसे मुझे तो एसा याद नहीं अगली बार किताब पढ़ो तो राइटर का नाम ध्यान रखना वो मिल्स ए अगली बार जब लाइब्रेरी आओके मुझे बताओके क्यूंकि मैं तब नहीं आऊंगे या तो हर कोई हमारे स्कुल में बचिए पढ़ना चाहता है अभी अभी होम मिनिस्टर का फोन आया था वो अपने बच्चे के लिए एक सीड मांग रहे थे सीट नहीं दी क्यूंकि अब के हाउसफूल है हां ओके ओके सर अब भागवान रवी कुमार सर मैंने आपके बारे में बहुत सुना है पर आपके धर्शन अभी अभी हो रहे है अच्छा यह बताइए कहीं आप रामपूर से तो नहीं नहीं सर मैं सोनपूर का हूं वह भी तो अपने जिले में है जब से आपने उस स्कूल में as a physics teacher जॉइन किया है, उस स्कूल को आपकी वज़े से बहुत फ़ाइदा हुआ है. पिछले साल, physics में, दस बच्चों के सौ मांख्स आये हैं. हमारे स्कूल में, we have a very good chemistry teacher, we have a very good maths teacher. लेकिन, we need a very good physics teacher, like you. अब हमारे स्कूल में जॉइन करने का क्या लेंगे? सर, दरसल बात यह… सर, पांच लाग कैश, जॉइनिंग से पहले, और एक लाग रुपया महिना. आप स्कूल स्टूडेंट्स की स्टूशन स्कूल में ही ले सकते हैं, और वो कमाय भी आप ही की. आपकी उस कमाय में हमारे स्कूल का कोई हिस्सा नहीं होगा. मैं जहां काम करता हूँ, वो अच्छी तनखुआ देते हैं. अगर हमने सरस्वती को बेचा, तो यह बहुत बढ़ा पाप होगा. आपकी वाइफ का नाम क्या है? लक्षमी. आप अपने वाइफ के पास जाएए, उनसे डिसकस कीजिए, और फिर बताइए, हमें कोई जल्दी नहीं है. समझ गए? एजूकेशन इस वेरी वेरी गुड बुड बुजनेस. सर मेरी बात तुस्ट। सर आप यहाँ आये, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप घर जाएए, वाइफ से डिसकस कीजिए, तब तक मैं आपके लिए एक अच्छा सा ब्लैक बूड बनवाता है. नंदनी, पिच्छर दिखने चलें? श्रीध है, तुम घरवालों से हमारी शादी की बात कब करोगे? अरे, जब प्यार महबत से दिल भर जाये, तो शादी कर लेंगे. फोन क्यों नहीं उठा रहा? अरे, बाफरे, शालिस मिस्कॉल. गुस्से में होगी, बात कर लेता हूँ. कितनी देर से फोन कर रहे हूँ, कहां थे तुम? मैं तैर रहा था. मचली हो, क्या जो तैरते रहते हो? अच्छा सुनो, शाम को कहीं बाहर चले क्या? अरे, नहीं, येक काम करूँ, तुम यहीं आजाओ. मैं वहाँ आकर क्या करूँगी, मैं नहीं आउँगी. अंदर क्यों आ रहे हो, निकलो यहां से, मैंने बोला था न, एक सर्प्राइज है, मैंने कहा न, श्रीधर, जाओ यहां से, अरे, बेबी, तुम नहीं चाहोगी, कि सर्प्राइज क्या है, अंदर मत आ श्रीधर, ये ठीक नहीं है, देखो, कोई आजाएगा, डरों मत ये देखो, तुम्हारा गेट, लो, प्लीज, अरे, आओ न, नरेश, लाइट आफ करो, हे, मैं लाइट आफ करूँगा, तु तु गेट कैसे खोलेगा, मुझे अंदेरे में सब दिखाई देता है, तुम रोज रात को दस बजे आते हो, सिकेर्टी को समाला मुश्किल हो ज अरे भाई, मैं तो बस मजाग कर रहा था, तुम्हारा स्कूल है, जब मन करे आओ भाई, लेकिन तुम्हारी डड़ी के अगली फिल्म में मैं विलेन बनूँगा, या तो परकार साज, या सिवक राम, कॉन्ट्रेक्ट बनवा लो, पिछली फिल्म में तुझे काम तो दिला मैं तुम्हारी तुम्हारी विल्म में करे आजखेता में तुम्हारी जज़ाम खोर्णी के जघुर हmore यह बंडित इतना साथ क्यों है स्विम्म नहीं कर रहा है शेवा यार शेवा उसका वो तेरा क्या प्रॉब्लम है नील आमस्ट्रॉंग ने चान पर पहला कदम रख यह सारी दुनिया जानता है लेकिन दूसरा कदम रखने वाले को कोई नहीं जानता अबे चांस बर दो लोग यह दूसरे नंबर पर आना कोई गलती है क्या हमारे बीच के वल दो नंबर का अंतर था सेकंड रेंक है इसलिए मुझे कोई पहचानता नहीं मैं भी फर्स्ट आना चाहता हूं यार श्रीधर सर तुझे फर्स्ट आ रहा है ना समझ ले तू आगे क्या बोला नरेश मैं मैं नंदरी मैं नरेश तुम लग जाओ ओकी मैं क्या हुआ कुछ इमरजनसी है क्या आपसे एक मदद चाहिए मैं अफ कॉस टल मी ज़रूर करूंगी शिवा इस बार फस्ट नहीं आना चाहिए उसके बदले इस बार फस्ट घंशाम आएगा अगर वो अच्छा हो तब भी वही फस्ट आना चाहिए वरना अच्छा नहीं होगा वोट नॉंसेंस मुझे धंकी दे रहे हो प्रिंस्पल से कंप्लेंड करूं तुम्हारी है मैं रुको तो इतनी जल्दी भी क्या है मैं आखरी बार कह रही हूं मेरे रास्ते सेहटो चलिए आपको एक दो मिन सब्सक्ताना चाहिए समझे नंदिली क्या करूं कैसे हो गया यह होगा है है उसने मुझे धंकाया है कि मैं उसकी बात मानूं वरना वो वीडियो वाइरल कर देगा तुम डरो मत मैं उसे देख लूँगा प्लीज कुछ कुछ खरो शीदर क्या हुआ? कुछ नहीं घुर तो ऐसे रहे है जैसे मैंने इसको छेड़ दिया हो सौम्या ने अब तक फीस नहीं भरी इसे हुआ क्या है पता नहीं ओपर क्यों जा रही है जा कर देखती हूँ टेरस पर सौम्या यहां क्या कर रही हो माया यह क्या करने जारी थी तुम चलो चलो नीचे चलो तुम मेरे साथ चलो मैं थोड़ी देर में आती हूँ यह क्या कुछ नहीं आया मया प्लीज इसे मठोलो मैया छोड़ तो इसे प्लीज में आती हूँ मेरी मौत का कारण नरेश है वाट इस दिस बात क्या है सौम्या बताओ सौम्या काफी दिनों से तुम डिस्टरब लग रही हो नोटिस बोट पर मैंने दिखा कि तुमने फीज भी नहीं भरी क्या बात है सौम्या रोम है मुझे तो बताओ जब मैंने पहली बार नरेश को देखा था तो वो मुझे अच्छा लगा था मैं भी उसे अच्छी लगी थी उसके साथ बिताया हुआ हर पल हसीन था बेटा मुझे से प्यार करता है यह सोचकर मैं बहुत खुश थी इसलिए वो जो भी कहता था मैं वो करती थी लेकिन इतन यह वीडियो का बनाया जब तो मज़े ले रहे हैं इसे डिलीट करो प्लीज इसे डिलीट करो स्कूल की कई लडगियों की तरहा मैं भी उसके प्यार में बेवकूफ बन गई पैसे लाइए हुआ है बेना शाराफत से वीडियो डिलीट कर दू कर दू का चल निकाल मन करता है तो महा डालो उसे पैसे देने के अलाबा मेरे बास गोई रास्ता नहीं था चलो है तर्ड बैटल पानिपध टुक्त प्लेस ओन 14th January 1761 अपानिपध आपवग सिस्टी मानी ओंट फॉर्ट प्रम डेलीटीन अधन एक्पिरिशनरी फॉर्स फॉर्स अफ दी मरथा एंपायर और इंवेदिंग फॉर्स अफथे एंपानिस्टान एहमद शाह अब्डली सपॉ चल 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 ना रहा है तुम जाओ मैंस से बात करती हूं उसके बारे में तू क्या बात करेगी नरेश वह अब तुमसे नहीं मिलेगी हम दोने दूसरे ते प्यार करते हैं तुझे उससे क्या चुप बत्तमीज मैं जानती हूँ तू सौम्या को ब्लाक मेल कर रहा है यह सब छोड़ दे और इसी वक्त सब कुछ डिलीट कर कही माया नरेश को तो पसंद नहीं करती चल्वे आसी कंटीन चलते है क्लास चलते है तब यह तो ठीक है नहीं तुमारी यह उधार जादा बढ़ गया है क्लास में नरेश और माया अकेले हैं हाँ तो मस्ती करने दो उनको तुम कंटीन चलो भूख लगी है पता नहीं वो क्या बात कर रहे है नरेश को क्या बात करनी है फ़र्ष्ट वो तुम को लव नहीं करती है सेकंड तुम डाउट कर रहे हो इतना चिंता है तो जा के देख अज कर देख लगे का यार आज कल डीसें लड़के नहीं पसंद लड़कियों को डिलीट डिलीट करना है ना उसे आरे के लिए बोल नहीं तो तु आजा वीडियो डिलीट कर दूँ नरेश मैं तुझे वोन करनी हूँ तू मेरे बारे में नहीं जानता मैं सॉम्या की कर रहे हैं यह कंपास गुसेट यह रहे हैं भाइड लव कर रहे हैं क्या है अबे सिवा क्या देखा लड़कियां तो काननाक चेथिया ना यह नरेश को शेद रही थी अरे यार तु साफ साफ बताना क्या बात है तुम जैसा सोच रहे हो अईसा कुछ भी नहीं है यार उन दोनों के बीच में परकार हैं और दोनों परकार के लिए लड़ रहे हैं लड़ रहे हैं पर क्यों हमें का मालूम लगता परकार मुथ महेंगा होगा ओके लड़ने दो मुझे लगा मेरा पता कड़िये ना चलो पार्टी दो हमको लिट्टी चोगा खाते माया इसे तो मैं स जोड़ना यार छोटी सी बात है इसके लिए टेंशन क्यों ले रहा है आज अंश का बर्डे पार्टी करते हैं तेरे डैड़ी के फार्माउस चल के मज़े करते हैं क्या कहा पार्टी है हाँ पहले चोकलेट खाया उसका गिफ्ट दे तेरे को गिफ्ट चाहिए यह ले मेरी ज तू बस एंगल अच्छा रखना अचल लिगाए यह शालू कम यह क्या सैम आज मेरा बर्डे है है यह वोड़ी आज मैया मैया है मैया मैया थाज्टी क्लीज सम् है सम् क्या बात है तोड़ी इस मैं बर्डेर अर रिलिया है अब बड़्डेर तंक यू तेक बन मोर नहीं टाइटिंग पर हूं माया नो गिफ्ट तू मी क्या गिफ्ट तो अगर पहले पता होता तो पक्का कुछ ला दिए माया तुम मुझे एक हग दो की वो ही बहुत बढ़ा किफ्ट होगा शिवा शाम अगर अपने हाद मरें है कर दोट की इजित अखल नहीं है माया कैसी गिरी हुई हर कत्की तुमिने मेरी बात सुनो तुम मुझे गलत समझ रही हो अगर तुम उसे हक कर रहे थी ना तो क्या हुआ उस उसका बर्दे था तो उसके विश्ख करी थी तुमने इतना जादा ओवर्यक्ट करके सबके सामने तमाशा कर दिया बड़े पेविश्क करने में कोई गलती नहीं है, मगर उसका मकसद कुछ और था, तुम नहीं समझोगी, ये छिछोरा काम नरीश का ही होगा, ये साम, नरीश का नाम लेकर तुम ये सब कर रहे हो, है ना, नहीं माया, ऐसी कोई बात नहीं है, अपनी गलतीों को चुपाने के ये उसे ब्लेम मत करो, ये नौट बैफादर, मेरी बात तो सुनो, वो मुझसे कितनी भी नफरत कर ले, मगर मैं उसे मुहपत करता रहूंगा, कर दो करता रहूंगा, ये उसे मुझसे कर रह दो बात कर रहे हो, है वो मुझसे । ए इसे बात रहे हो, हुग सकता रहे हो, वो मैं ये सब कर दो कर दो कर रहे हो सब्सक्राइब आपने अपने अपने क्लाशेज में आप चलो चलो जल्दी क्या सेवक राम यह हमारे स्कुल में इतने आवारा जानवर कहां से खुसा है सर वो कमपॉंगों नहीं बनी इसलिए वो अंदर आ गया है अरे इतना हमें भी मालूम है जाओ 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 जल्ली जाओ जिल्ली जाओ तुम डरो मत आइस रामालना था जाओ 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 जुला आओ जाओ जिल्ली खुआ। और मुर्क्त कर दिए यह। पोज राल राल! बाया? कि युभ मार की गीतो कि युभ गीतो यह बगवान क्यों मिट्र सीधर आसा क्यों हो रहा है वो भी ऐसे समय पर अगर शिवा नहीं होता तो बहुत बड़ा हाथसा हो सकता था सर यह छोटा सा हाथसा था अग्सिडेंट बता कर नहीं होता है स्रिधर आप प्लीज अपने काम पर ध्यान दिजिए ऐसे की तरह इसने कहा उसने कहा यासी इलजाम लगाने से थोड़ी चलता है सच बात कहूं तो आप बहुत केरलेस हैं सुनकर आपको बुरा लगेगा सर आप नरेश से पूछिए उसी ने ये सब कुछ किया है पर नरेश ही क्यों आखिर नरेश ने आपका क्या भीगाड़ा है सर उसे सारे स्टूडिंस के बीच में आप उसे मार रहे थे देखिए वो एक सूपरस्टार का बेटा है ये मत भूल जाना और हमारे स्कूल को उसकी जरूरत है लेकिन स्कूल चराना कोई आसान काम नहीं है तुमने अपने लापरवाई से केमिकल डिपार्टमेंट को खुला चोड़ दिया और लैब में बिस्वोट हो गया मेरी बात तो सुनिया नो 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 नरेश ने मुझे सब कुछ बताया है सर प्लीज सुनिया तो सारी गल्ति तुम्हारी है अभी तुम जाओ श्रिधन और अगे से ऐसा ना हो इसका ख्या लगना ज़ा एंज आ थे साथ अभी ब्लातम सुनिया रहना है जौट दिरो रहो कि विस कोल्म पी ओगे आउफ़ आओ जो जो फो पर बोला हो जे ये कगा थे विह कोख़एंस तराएउ ए मेहलाम सरी आख़ाऊ है कर दो आणरे लुए सुला कंई यह पुपे पुला ओदर रुनिंग में यह सो क्या अ क्या हूंग कुप कर यह अरे क्या हो इस चाहिं यह अरे टोड़ा सी तो यह अरे चाहिए पर द्स भुन जदी मंदें था तटो यह पिला करें दिख जो प्रत बहुत जए। अरे इसे क्या हुआ इसे अप्टिल ले चलते हैं अप्ट पॉजणिंग लगती है जल्दी से स्कूल की डिस्पेंसरी लेके चलते हैं अप्ट अप्ट पॉजणिंग से मूं में जाग थोड़ी आता है इसने स्कूल कैंटीन से कोल डिंक और समोसे खाय थे गुद मॉर्निंग इंस्पेक्टर साब कुछ ठंदा गरम लेंगे आप कुछ दीजिए लेकिन बिना मिलावट के सीधे हॉस्पिटल से आरा हूं मैं क्या कुछ हो गया क्या अगर कुछ हो गया होता तो चेर्मन अभी जेल पले डॉक्टर नहीं आप स्कूल के बच्चों और उनके पैरेंस से चुपा सकतें पर मुझ से नहीं देड़ साल पहले स्कूल के स्विंग पूल में जो लड़की मरी थी उस केस को भी मैंने ही एक्सिडेंट केस बनाया था और दो साल पहले एक बच्चे ने सुसाइट किय अगर गड़े मुर्दे ना उखाड़ू तो मेरी देखभाल कॉन करेगा मैंने हमेशे आपका साथ दिया है इसमें डॉक्टर्स का भी हिस्सा है जानते हैं ना महंगाई बढ़ गई है एक लाग और कानून आपके साथ है सर आप बिलकुल भी फिक्र मत कीजिए यह थेंक्यू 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 चलताओ प्रिंशिपल साभ क्या गोविंद्राम इसे चोटे मामलों तो आप खुद देख सकते हैं गोविंद्राम जी बिजनेस और पॉलिटिक्स में तो प्रॉब्लम है पर स्कूल में तो नहीं मुझे किसी भी हाल में आयोसो प्रॉड एक्जाम में कैसे पास होगी माफ कर दीजिये सर् तुम्हारे पिताजी क्या करते हैं रियल एस्टेट का बिजनेस है सर् रियल एस्टेट माँ बैंक मैनेजर है अब ठीक से मैनत करो कोई बहाना नहीं चलेगा जी सर् इंदू सर् आस्क्यो पैरेंट्स तु काम सर देर हमेंदू के पैरेंस है आप हमसे मिलना चाहते थे इंदू 22 दिन उसे स्कूल नहीं आई है ये मुझा मेंदमी पलीस ये बात थीक नहीं है मुझे चेर्मेंण से मिलना है वही घड़ जिम्मेधार माब आप बच्चा जब पैदा होता हा तो गोद में उठा की डूलारत तो उसे स्कूल भेज कर ये सोचते हैं कि चलो वाई हमारी जिम्मेदारी तो आप खत्म हो गई हर महीने फीस भरने से कुछ नहीं होता है नरसरी में टीचर, पांचवी में टीचर, दसवी में टीचर और अब मैं आगे कॉलेज में उसे कोई और टीचर पढ़ाएगा देखिए टीचर्स बदलते रहते हैं लेकिन पैरेंस नहीं, कभी भी नहीं बदलते अगर वाकई आपको बच्चे की फिक्र है तो उसे अभी से सही और गलत के बीच का फर्क समझाईए यह इतना आसान नहीं है, आप उसके दोस्त बनकर उसे यह समझाईए तब जाकर होगा इंदू बहुत ही अच्छी लड़की है, इसलिए आपको यह बुलाया इट्स रिक्वेस्ट, प्लीज डॉंट लूज यॉर डॉटर सचाही बताओगी तो तुम भी फसोगी, बेकार में पुरानी बातें मत करो, बात को समझो यहां क्या कर रहे हो तुम वह साइंस लैब है न, मुझे उसकी चावी चाहिए प्रैक्टिकल करने जा रहे हो तुम तुझे उससे क्या मुझे चावी देना मैं चावी नहीं दूगा चावी देगा या नहीं यह देखो हीरो को गुस्सा हो रहा है तू चावी नहीं देगा तो क्या मुझे चावी नहीं मिलेगी देख मैं कैसे चावी निकलवाता हूँ तू मुझे धंकी दे रहा है कान के दूँगा समझा मुझे दो यह क्या है तुम अपना क्वेश्चन छोड़ कुछ और कर रहे हो एक्सपरिमेंट सर एक नया अविश्कार कर रहा हूं साइन्स फेस्ट के लिए नया केमिकल बनाया है मैंने खुद चेक कर लीजे एक्सपरिमेंट बाद में करना यह टेस्ट है सही प्रैक्टिकल करो वरना फेल हो जाओगे मैं आज तक कभी फेल नहीं हुआ सर और आप कप काम आएंगे आप मेरी हल्प नहीं करेंगे श्रीधर सर मेरी हल्प करना तो आपकी मजबूरी है तु मुझे धंका रहा है मेरी मर्जी के बना तु कुछ नहीं कर सकता हाँ सर मैं कुछ भी नहीं कर सकता मैं आपको क्यू धंकाऊंगा पिक्चर तो आप देखी चुके हैं बाकी आपकी मर्जी मैं तिरे साथ क्या करूँगा तु खोद नहीं जाता माया 56 मैंनत करो बना फेल हो जाओगी मोहेत 42 थे भोले एक जाम में ना मेले हो गोले 75 नेपोलियन मत्टू आपके अमारे बीच का कनेक्शन कॉन तोड़ रहा है नेपोलियन यस माम रंजीत रंजीत 61 क्या कर रहा है अगली बार अच्छे से पढ़ना अच्छे मार्स मुषकान 62 लगता मैंने जादा टिकाली तीसली पास कर दिया उनना फेल हो जाते लगता यार मैं फर्स्ट नहीं रिलाक्स यार डोंट वर्य तू क्या कोई जादूगर उससे विए उपर भगवान उमें देख उदर नरेश 48 शिवा 95 95 enough खंश्याम 97 गंश्याम फिर से नहीं करने वाली समझ गए मैम प्लीज मैम तुम घर आकर शादी की बात कप करोगे नंदनी मा बाओ जी भाया के घर गये हैं उन्हें लाटने में तीन मेहने लगेंगे बात को समझो मैं तब तक इंदजार नहीं कर सकती आज मांक्स देने के लिए धंकी दे रहा है कल क्यानी क्या करेगा वाइड़ों यू अंदर्स्टैंड वो मुझे ब्लैकमिल कर रहा है तुम तो खामखा घबरा रही हो ऐसा कुछ नहीं होगा जस्त रिलाक्स मुझे जिस बात का डर था वही हो रहा है मैं चन से सो भी नहीं पा रही हूं डॉन्ट कॉल मी अगें शेधा आप रही हो स्ट रहills कि अशेधा है अच्छा फैसला मुझे एक प्राच ने को आज से रहनां स्कूल्स हमारा सकूल हमारा स्कूल हहाथ तो मिला ओ смотр सार कि मैं अलिक सिर् Mm अभी हिव जोडब आत्य ultimately होग थोड़ी यह कर दो यार प्लीज यार दे दे यार मन कर रहा है गेम खेल लेगा बोर्ड पे मैंने फॉर्मूला सॉल्व कर दिया है इसे लिख लो ए दिखाना और ध्यान रहे है एक्जैम में यही आने वाला है सर तो तो फोन में वीडियो गेम खेल रहे हैं अपने पेरेंट्स को ले आना और फोन ले जाना ठेक है इस माइ फोन सदा इस विनोड को दो तुमहारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरे हाथ से फोन चीनो लाओ दो फोन नहीं दोंगा मैं नरेश अपना फोन मुझे दो गेम ये खेल रा था फोन ने क्या किया सदा देनी तो उसको दो लाओ फोन मुझे दो वो पोने दो मुझे पीज़ा लाए इसमों मेरा हाथ बावाल हाथ लगा तो रौ किसे दिखाता है रहा हाムा ज्ल अच्छल वा निकल चल में तो बनाएक खzes ऑॉल कृण। हटो हटो पीजी हटो दरिश क्या होँ बटा उटो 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 क्या होँ बटा तुम ठीक हो ना चूर तो नहीं लेगी तुम्हें मिस्टर सीधर यह सब क्या हो रहा है आपने इसे क्यों माह रहा है प्लीस जवाब दीजिए सर क्लास में बैठकर गेम खेल रहा था और पूछने पर हाथ उठाया यह सच नहीं किया सर गेम विनोद खेल रहा था और यह मार मुझे रहे क्लास में आप किसी से भी पूछ लीजिए तुम्हें सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना अब जानते हैं लड़का कौन है सुपर स्टार रमा कांथ का बेटा है वो कल अगर उससे कुछ हो गया तो यह मीडिया वाले न्यूस चला-चला कर हमारी जान ले लेंगे तो और कितना बरदाश्ट करूँ बरदाश्ट करना होगा हमें ऐसे स्टूडेंट्स हमारे स्कूल को फेमस बनाते हैं समझा करो यार यह लोग अन्रस टार पीस को जाए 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 याप चुछ देखा से असे ना समझ की तरह बिहेव कर रहे हैं फाइला हुआ फ्लास में फोन का इस्तेमाल करना गलात है सब लोग इसे कॉपी में रिख लोग इसे कॉपी में रिख लोग बोलो तो यह ना सपना के बाब रिख site यो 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 तुम्हाले बाबबाको में रिख रहला हुशनति चलो जल्दी जाओ यो यो था रेखागे वाट टो बीशमालbn मया जंदी जल्दीчи जाओ सबूर में मारकट में मार्कट तेन मैं माहिने है इसे इसे जाए त्र हैंध तो यह तोप नहौत थीनी क्हात है विच ऑस्पिटल रे चोपड़ा ऑस्पिटल मेरे डाड तीन महीने से बैंककॉक में है तरह इसे चोरी तेरे बबू का बाप ओगा वो लम्मे बाल थे उसके और वाई यू रे मन्ने भूल गई तू तरह आसिक रे चे मन्ने तरह पिछे पड़ाओं आई लब जू यू यू मारे खाए लड़के ने आगे चेड़ता है लड़के वहां अरे मारके रहा है रहे चोदरी मों यू जाने ना हिसे आतरा है प्यार पर सिर्फ हमारा हग है सब्सक्राइब कर आए पाल मत कर आपकर अपनी शक्राइब करें करें चोड़ूंगा निकल जा के किसी को भी ले के आजा हम यहीं मिलेंगे मैश चाहरा हम और रहनन मचें का निकला कर आपकर के गतरा है और आपकर के नियुक। यही डीटेल सेथिकत में सर्टिफिकेत में हैं मैं एस इघेए नेम रमा कान? यह मैं इसालब लिए निए वाट इस अबटिस डीत अफप्रेत इंवरी 98 यह मैं समदैनियल जोजफ दैनियल डीत इट अफब ग्टवेंट यह अर्य थी था से वीज़ीए था come on boys and girls get up happy birthday to you happy birthday to you just one hug you will be a big gift happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you what do you want to have and you and you Jesus laughs कर दो कर दो हाई हाई यार इतने दिनों मैं पहली बार आज मुझे उसकी आखों में मेरे लिए प्यार दिखा अपनी दो साल की महनत के बाद लाइफ उन मार्स की थेसिस फाइनली मैंने कम्प्लीट कर दी शीवा के सब्मिट किये हुए सब्सक्राइब देखकर युनिसको ने रेकोंगनिशन दे दी है यह हमारे वी आरे से स्कूल की सभी शाखाओं के लिए गौरों की बात है यह वेरी हैपी आप सभी के लिए एक और खुशकबरी आप जिस विद्याले में पढ़ रहे हैं उसे जल्दी ही आयसों का सर्टिफिक को तुझे सम्हाल के रखना चाहिए यार ऐसे खुले में मत रखा कर तेरे दुश्मान उसका फायदा उड़ा सते हैं कि अलग खलग नहीं बलकि अवल है सबसे अवल तो आपको एक बार फिर से याद दिला दू कि इसी मंडे हमारे स्कूल में मेरे दिल? वो नू नू तो सभी बच्चे रेडी हो जाए और अपने अपने काम तस्पत हो जाए क्या हो रहे शुल बच्चा करण करेंस लोग इतनी हि्मत रुखो ॅ फ서 अज़ जाओ शेस कंभाई, शेलाओ हूच शेलाओ! शेलाओ, शेलाओ… यहितने मिसारी शेलाओ, शेलाओ, शेलाओ!! शेलाओ, की शेलाओ...! क्या करें हो? क्युक्या, क्युक्या एका. क्या घपिए नेवां. क्या भ्राव लतने हैं. प्रॉक्या. क्या रहंग. क्या एक रहंग हो उतने हैं. वहाई हुआ चुछुए, मुझे बएंवा नुगुछुटुटु, घॉ कुछुटु कुछुटु, चुछुटु, छुटु, चुटु, चुटु. इसने मेरी तीसी जला दी सर क्या तुमने देखा कि उसने चला है इसने खुद मुझ से कहा है सर जूट मत बौल डॉंट टू स्मार्ट तुम दोनों की जगड़े की वज़े से इस पूरे स्कूल का महल खराब हो गया है और कल जब तुम आओगे अपने पैरेंस को साथ में ले सब्सक्राइब तो नंदरी मैम से पूछ लीजे कि लास में शिवा का बरताओ कैसा है क्या नरेश सच कह रहा है सब को सच बताएए मैम बोलिये ना अब तो यकीन हुआ रहा सर शिवा तुम एक आउटस्टेंडिंग स्टूडेंट हो इसलिए हम तुमारी तनी हिज़त करते पर ये सारे टीचर सब तुम्हारी कंप्लेंड कर रहे हैं सर्फ फ्रम लास्ट वीर्स आप में क्या प्रेजंट करूंगा सब उस थीसिस में जो इसने जला दिया नौ हाव विला गो सर्फ शिवा थीसिस को दोबारा बना सकते हैं पर इसके लिए ऐसे मारना ठीक है इस पापा को बुलाने पर मजबूर हो जाओंगा मैं अपने डैड की नहीं सुनता चाहो तो मुझे टीसी दे दो मैं किसी और स्कूल में चला यह देखा सर आपने ये कैसे बात कर रहा है मुझे तो लगता इसी ने चला आप चुप रहे है मैं जानता हूं मुझे क्या करना है आफ्टर आप्र आप अगलगे से प्रिंसिपल चलाओ जो जो हॉड़ जो बाटो करो क्या हो जो बेढ़ बोला ना डोंट टच कमसे गम बात तो करो थाइव वह काफिक आफिन आखिर ऑल अखिर उसके पास अमारा वीदियो अश्रीधर और वो धंकी दे रहा है तुमने कौन छोटा बच्चा है वो बहुत बड़ा चालबाज है श्रीधर अगर हम लोगों का वीडियो बाहर आ गया ना तो मैं सुसाइट कर लोगी नंदनी नंदनी भी बात तो सुनो ताइम तो हो गया मगर मैंडा मवी तक में आई ठीक से नमस्ते करना हां मेरी इस्द बचा ले बच्चों को पूरी तर से सिखा दिया ना सब बच्चों मैडम के आते ही उन्हें बुके देकर वेल्कम मैडम कहना है समझ गया ना मैडम पूरा स्कूल रेडी है ना चिंता मत करें सब ओके है अब है पुदे सेजी लगा गेम खिल वालो बस चॉवज गंडे सेजी लगा रैट के गंडा कोद अजनर तक चल बैरे सर बहुत जोर की लगी है सर मैं लगाँ अगा अगी बच जाएगी सर मैडम वेलकम बैया अगा प्रिंसिपल गोविंद राम थैंक यू गुद मॉर्निंग थैंक यू हलो मैं वेलकम तो आस्कूल थैंक यू है इसर भाइए मैंडब ओके आई है शीवा है शीवा वो नरीश हैना सच में सच भूल रहो यार मैंने अपनी याखों से देखा है जा कि देखा है तो यह लड़का इसी स्कूल में पढ़ता है यही है मेडम शीवा टैंथ में जब फर्स्ट आथा तब यह तस्वीर ली थी अब प्लस्टू में यह फर्स्ट आएगा ऐसा हमें पूरा यकीन है हाँ ठीक हाना सही कहा सर जाए शीवा को बलाईए नो नो ऐसे स्टूडेंट को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए हम खुद उसकी क्लास में चलते हैं यू और करेक्ट मैम येस लेट्स गो मिस्टर रॉजर नडाल मेरा नाम गोविन राम है जी ओ मिस्टर चलिवा हाई है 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 बाया है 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 हमाया है माया, मैंने कुछ नहीं किया, जब मैं आया तब ही यह मारा पड़ा था मेरा बिश्वास करो हेलो, मैं अर्वेंद इंटरनेशनल स्कूल का चैर में अन्ना स्वामी बोल रहा हूँ हाँ, बोलिए मेरे स्कूल के टीचर्स को खरीद रहे हो यह अच्छा नहीं है मेरी बात तो सुनिये मुझे कुछ नहीं सुनना है स्कूल के धंदे में तुम लोग कली पैदा हुए हो और स्कूल के धंदे का में सालों से राजा हूँ तुम भी बिजनेस करते हो और मैं भी मेरे से पंगा मत ले समझा ना जब एक हाथ की उंगलिया एक जैसे नहीं हो सकती तो हमारे बिजनेस करने का तरीका कैसे मैं जान दो सुक्ता है कि तेरी स्कुल हो के सबद्द करने मैं जानता हूं तो्सक्ति सब्सक्राइब लूगा ड़िक मैं तुछे बढ़ाद कर दूगा जूर सेमारो सर सर अम पायल लगाएया परण नहीं पोदे लगा है तो बच्चे की जैन लिगा क्या कहा लेकर आगे पे रे वाई वड़े जेल रहे तरने स्कूल से क्या डर रहे से अरे बाहर मिलता तो मारते यहां डर लग रहा है मैं तेरे साथ हुदा क्यों डर रहा है जब तक तुम्हारा खिलाडी जिन्दा है ना तुम्हें कोई आउट नहीं कर सकता श्रें यह बाई आप साथ होंगे ना उस बैन के भाई को चीर डालेंगे रहे मारी सबना के सामने उन अब जल चल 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 अरे बाग का रहा है बॉस अब जुबाल पे लगाम लगा भे पाचे और प्रिंसिपल लाग रहा है वो कैसे चुप रहे हैं पुरे परे हो जाता हूँ राजेश्वरी मेडम जी इस पूरे शहर में हमारा स्कूल ही नमबर वन है सबी पेरेंट् पर हमारी कपासिटी कितनी है तो आप जानती है अब आप हमारे स्कूल को आइसो स्टेटस देने वाली है यह सुनकर और सोचकर नजाने क्यों मेरे दिल को बहुत भूशी हो रही है अब यह पुलिट चोकी है क्या भे वर्दिया ठंगी है आइडिया आया स्कूल का कैमपस पूरे बी सेकर में है चार सो क्लास्रूम्स है इसमें चार हजार से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स है स्विमिंग पूल प्लेग्राउंड यह सब अंतररास्टिय स्तर के बनाए हुए है हमने अगर आप पूरा स्कूल देखने जाएंगी न मैडम तो आपको पूरे दो दिन लगेंगे आप कहना चाह रहे हैं कि दो दिन क्यों बरबात करूं जट से साइन कर दू है ना मिस्टर चाचुंदर मिस्टर चाचुंदर गोरिला हाँख कालाजावन आपके स्कूल में सभी फैसिलिटीज हैं यह में जानती हूँ लेकिन यह सारी फैसिलिटी स्टूदेंस तक पहुँ मैडम इन से मिलिये यह है मिस्टर आन्थोनी गुंजालवेस है अलो आया टी में कम्प्यूटर एक्सपर्ट थे है यह अच्छा नमस्ते नमस्ते चलिये यह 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 कि यह यह जब मैं आया तभी से मारा फड़ा था मेरा विश्वास करो अ है है माय माय मैंने कुछ नहीं है माय मेरा विश्वास करो नहीं किया है माय यकीन करो हम दोने एक दुसरे को पसंद नहीं करते थे हमारे भी धगड़ा भी हुआ था लेकिन मैंने इसे नहीं मारा है मेरा विश्वास करो प्लीज मैंने नहीं मारा है मैडम मैडम यहां से अगर आप हमारे स्कूल को देखेंगी ना तो आपको बहुत खुब सूरत दिखाई देगा मैं क्या यह स्कूल खरीदने आई हूं मिस्टर सडा मैं गोविंद्रामुजी तुम यह क्या कर रही हो माया नरेश को तुमने ही मारा है शिवा मैंने कहा ना मैंने नहीं किया मेरे सिवा तुम्हारी बात पर कोई अकीन नहीं करेगा यहां सब तुम्हें इक होनी कहेंगे तुम्हारे और नरेश के जगड़े के बारे में पूरा स्कूल जानता है चार दिन पहले तुमने उसे मारने की धमकी भी दी थी इसलिए सब तुम्हें इसका कातल कहेंगे ऐसा कोई नहीं कहेगा कहेंगे, क्यूंकि मौकाई वारदात पर लाश के पास तुम ही थे मैं तुम नहीं हो, खुणी को पकड़ना इतना असान नहीं होता है माया इस इंपॉसिबल ठीक है लेकिन माया का सिक सेंस ये कह रहा है कि नरेश के खुण में तुम ही अंदर जाओगे और मैं तुम्हें वहां मिलने आऊँगी कि ये बॉस देखा कमरे पर कैमरा बिक्टॉस चल रहा है इधर अपने स्कूल के बारे में क्या क्या अच्छा बताओ मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है ये एग रोल करके बाहर कैसे आ गया सर आप जाके अंदर संबाली ये बच्चे क्या ठूस रहे है और इसका पूखा रहे है जमीन से जुड़े हुए ला इसलिए बैठके खा रहे है प्लीज मूव देखिए हमारा स्कूल डेमोक्राटिक है किसी भी चीज के लिए कोई जू मैडम वाट ओके मिस्टर मिर्ची बाम नाई नाई गोविंद राम हां काला बॉम कैंटीन देखते हैं मैडम शीवा से मिल्ला ना बिलकर चलते हैं वह इसी स्कूल में पढ़ता है ना तो कहीं नहीं जाने वाला कहीं नहीं जाएगा तो चल्दी क्या है ओके माया आई अगर वह खोनी केमपस फोड़के चला गया होगा तो हम उसे कैसे पकड़ेंगे वह जाही नहीं सकता यहीं होगा आल टेल्यू हाँ पट इलेवन थर्टी तक नरेश जिन्दा था और अप टाइम है 11.40 तुम क्लास के अंदर 11.38 पर आए इसका मतलब उसका खून इन आठ मि नहीं हुआ होगा और वो भी रीसेस होने के बाद ही यह खून हुआ है नमस्ते आलुपूरी खस्ते में गेट हमारी क्लास D ब्लॉक अब फ्लोर पर है यहां से में गेट तक जाने के लिए पूरे 15 मिनिट लगते हैं दौड कर जाओ तो भी 10 मिनिट लगेंगे इतना ही नही आज ISO इंस्पेक्शन की वज़े से में गेट को बंद कर दिया होगा मतलब बाहर कोई नहीं जा सकता अगर कंपाउंड वॉल से कूर कर चला गया हो व्यारान फ्लो शिवा और हमें क्रॉस करके कोई नहीं जा सकता और हां शिवा किलर खून से सने कपड़ों में बाहर नहीं लोग होंगे माया इन में से किलर को कैसे डूंडेंगे नरेश का खून करने वाला आदमी कम से कम छे फूट का तो होगा ही और उसका बेट भी 80 किलोज होगा इसका मतलब किलर एक एडाल्ट है तो साड़े तीन हजार स्टूडिंस रिजेक्टिर बाकी लोगों में से लेडी वाट मिस्टर गॉंजाल्वेस मैडम अंडा अंडा कहके मुझे बेवकूप बना रहे थे न अब वो अंडा आपके रिजल्ट में आएगा पुट इट मैडम आपको अंडे नहीं चीए ट्रक पर के नो एक्स्प्लेनेशन मिस्टर गॉंजाल्वेस शिवा खूनी नरेश का करीबी ही होगा इसका करीबी इसे क्यों मारेगा लेकिन बदला लेनी के लिए भी तो इसे मार सकता है ना पर हां पैसों के ले खून नहीं किया देखो इसकी गोल्ड चेन और उसकी घड़ी यहीं पर है तो नरेश की जान लेने की जरूर कोई और वज़ा है कोई और वज़ रुकोबे मैं अभी अभी भार आया हूँ दुबारा जिलनी जाओंगा समझा बेजे में डाल ले चलो ना साथ में डेरिंग बाजी करते चलो हाँ सीधे सीधे चल जोड़ी कर लो हाँ यो यह यह ओरीजनल जैहिं तो नहीं लगता है दाल में जरूर कुछ काला है आडमिन ब्लॉक में जाकर टीचर और स्टाफ की लिस्ट में से हमें जिन चालिस लोगों की जानकारी चाहिए उन्हें शॉर्ट लिस्ट करते हैं लेट को अगर में इस तरह निकला तो लोग तुम्हारी तरह मुझे ही खोनी समझेंगे तुम भी यही सोचने लगे मेरे बैग माया लेट्स को अगर हमारे जाने के बाद यहां कोई आ गया तो प्रजेक्टर आउन करके वॉलिम फुल कर दो क्लास चल रही है कि सोचकर कोई नहीं आएगा यही है हमारे स्कूल के ढी बेस्ट बालोजी टीचर मिस्टर के सुंदरनाथ नमजदे, टेंथ के लिए टीचर्स की कमी है क्या, नो, हेवी स्ट्रेंथ, एचली क्या है ना कि बच्चों में कॉन्फिडेंस आ जाए, इसलिए सर की ये फ्रेंट्ली अप्रोच है, वेरी गुड, ऐसा ही होना चाहिए, मेरे हाथ खोन से रिंगे, पहले मैं हाथ दो लेता गुड मॉर्निंग सर्, क्या वात है, यहाँ, कॉन सालविस कॉन है, आज स्कूल में इंस्पेक्शन हो रहा है, इसलिए वो थर्ड ब्लॉक में है, अपने टीम के साथ, अधर? आप सीधे जाके राइट मुट जाए और उपर जाकर के थर्ड ब्लॉक है, जी, जी, कमान जी, यहें वो चुनिएश्चन को बढ़ा है, जी, आप सक्कूल में कॉम ध्रस् वार सो मैं कर दो कर दो कर दो कर दो शायद वो नरीश की बॉड़ी को दफनाने वाला है हमें इसे रंग ये हाथ पकड़ना होगा तभी हम प्रूव कर सके हैं जा बात है मैंने सोचा नहीं था तुम खोनी को इतनी जल्दी पकड़ने दो लगता है दफनाने जाना है चलो उसे पकड़ते हैं यह लेट्स को सेवक्राम तुम दोनों यहां क्या कर रहे हो क्लास में जाओ थम keto सबको को ले किआ में स्को भवाग निहीं दुणा तो क्लास में तुम लोग समझने की कोशिप गरो मैं सबकी जानवर को नहीं मारता ना तो आज जो इंस्पेक्शन रहे खराब हो जाता ये बात तुम किसी को मत बताना ये स्कूल के इज़त की बात है समझ रहे हो ना तुम लोग जाओ अब तुम लोग जाओ आप तुम लोग ग्लासमें जाओ गाइस एक है ने काम क्या है पीजा ओडर ये लिजिए ये पर्ची कायकी कितना है 1200 रुपए रहे बावड़ी पुछ हजार में चाल का बहुरा आजया पिज्जा खिलारा वारसों में तुम लोग ने पेले पीजा नहीं खाया क्या तुने कौन से टोल ती बार में पुचा वे टुवेल थे एक ही क्लास होगी ना ये सेवक राम के चकर में बहुत टाइम वेस्ट हो गया हमारा अगर हम जल्द बाजी करेंगे तो असली खुनी सामने होगा तो भी उसे पहचान नहीं पाएंगे हमें फिर से क्लास जाना होगा फिर से मगर क्यों किलर जरूर कोई ना कोई सबूत छोड़ कर गया होगा इस थम प्रूल ओफर क्राइम सीन तुम उस तरह देखो यहां देखने सचे एड्मिन ब्लॉक में देखते है पहले यहां देखते है शिवा नरेश के बैक में सिर्फ बुक्स और लैप्टॉप चारजर है डेस्क पर भी कुछ नहीं है माया अच्छी तरह से देखो शिवा कुछ तो जरूर मिलेगा किलर ने मुड़र के लिए पैंसल का इस्तेमाल क्यों किया वाय पैंसल यही समझ नहीं आ रहा है माया क्या हुआ शिवा मुझे लगता है तुम खुनी को नहीं पकड़ पाओगी एक किलर की कॉलर तक पहुंचना इतना आसान नहीं है जितना तुम समझ रही हो माया मुडर प्रूफ करने के लिए कोई तो सबूर चाहिए शिवा यह तो नरेश का यह फोन है लेकिन यहां क्यों पड़ा है देखो उसके पास सेल फोन है क्या देखो नहीं इसकी पॉकेट में सेल फोन नहीं है शायद किसी ने ले लिया होगा इसका मतलब है इसका मतलब है किलर को नरेश का सेल पोन चाहिए था चाहिए था या नहीं चाहिए था जब तक खुणी नहीं मिलजाता तब तक में किलर उम आया पास। सीशी टीवी में मेरा आना जाना भी雕ॉर्ड हो गयाourage!' सब मुझे ही जरा एक मिनिट रुको, देखो को या तो नहीं रहा, क्यों, क्या करने वाली हूँ, है, तुमने ताले खुलना कहां से सीखा, यूट्यूब पे वीडियो देखे हैं, वहीं से सीखा है मैंने, इसके इंचार्ज गुंजालवेस सर है ना, देखो शिवा, इस वक्तो हम ही इसके इसका पासफड क्या होगा, ट्राइज जीजिस, उनका पुरा नाम क्या है, आंथनी गॉंसालविस, आंथनी गॉंसालविस, जया टैप करें हो, एक मिट गॉड्जिला, यस, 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 करो, म lazım hallo, main gate.... això這個 A, this is C, uhm go to D, the other one, it's a corridor, come on now, go to 1130, no video, oh no, the corridor camera is almost 26,27,28,11.30-11.38, तक अफ है, कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुए, मैं क्लास में 1138 को आया है, उसके बाद की फोटेज है, यहां देखो, 1138 को CCTV कैमेरा अउन हुआ है, यह देखो मेरा वीडियो, सो किलर ने CCTV कैमेरा को आफ कर खुन किया है मया, उसके बाद यहां के कैमेरा अन कर दिये, इसका मतलब खुनी स्कूल के बारे में सब जानता है, यू मीन गौद्जिला, नो, वो सिर्फ दिखने में गौद्जिला है, लेकिन उनकी कंट्रोल में ही तो है ना, यह सिक्यॉरिटी सिस्ट्म, कोई और भी तो एक्सेस कर सकता है, हमारी तरह, इसका मतलब लैब कोरिडर के कैमरे में जरूर होगा, येस, एफ ब्लॉक में जाओ, क्यामरा नंबर 367, नंदिनी मैम, उस दिन नंदिनी मैम ने क्लास में मुझे सेकेंड रैंक दिया था, और उस दिन लडाइम में भी उन्होंने नरेश के साथ दिया था, चलो स्टाफ रूम चलते हैं, वहां क्लू ज़रूर मिलेगा, स्टाफ रूम, स्टाफ रूम क्यों आया, वहां क्यों जा रहा है, चलो ना मैं सब बताती हूँ, हमारी कंप्यूटर लैब जैसी लैब आपको कहें भी नहीं मिलेगी, सारे इंस्टुमेंट्स एपल के हैं, यही नहीं, सौ सीसी टीबी कामरात लगाए हैं, पूरे स्कूल में, सब वरकिंग कंडिशन में है, हरे रे मैडम, एंट्रन से लेकर टॉलेट तक, सब वरकिंग कंडिशन में हैं, और इस स्कूल में प्रिंसिपल और मेरे परमिशन के बिना परिंदा सास तो क्या पर भी नहीं मार सकता है मैडम, सब पर मेरी बास जैसी नजर है मैडम, हाँ, सर, सर, हाँ, यह नरेश नाम का स्टूडेंट कहां मिलेगा, नरेश, आप उसके बार में क्यों पूछ रहे हैं, जी नरेश का डैड़ी ने उसके लिए पिजा ओडर किया है, क्लास में बाहर का खाना अलाउड नहीं है, आप ऑफिस रूम में जाईए, वही दे देना, ठीक है सर, यह यह यह, जहां देखो, अरे देखो ना, चल्दी करो, कोई आज आएगा, हाँ हाँ देख रही हूँ, मैं उन पर डायरी चेक करता हूँ, ओके, श्रीधर सर की फोटो, श्रीधर सर की फोटो इस डायरी में, ज़रा देना, यहां कुछ लिखा है, क्या क्या लिखा क्या है, माय अट्टी पाई, माय स्वीटी पाई, माय पूटी पाई क मतलब कया है, मतलब, सर, तुम दोनों यहा क्या करlor ہے, सर, तुम धो ब बुला है, क्यों? क्यमेकल स्टोरिज रूम ब बुला हैं आपको, तुम दोनों प्रिंसिपल सर कहा मेले अए पास वाले लाब में ठीक है तुम लोग निकलो ओके सर चलो माया उबर चलते हैं चलो चलो जल्दी आओ प्लीज मेक इट फास्ट शिवा तुम स्टेपल पर देखो तुम स्टेपल पर देखो कर लो कोविंदरम जी माडम चेर्मन साब लाइन पे है कर लो इंस्पेक्शण फ्राट होगाह क्या हां फ्राट होग pens अब सब चल रहा है हमारी राजेश्वरी माडम ही आई है प्ल्लम थाने मना सब कुछ ठीक जा रहा है ना फोन उतरहें ना मैसेज कर रिक्लाई कर रहा है मीर्य पतानी कहां है सारे ट्रॉस लॉक्त हैं एदुकेशन मिनिस्टर से मेले थे क्या अहां मैडम का पूरा ख्याल रख्य हुए है मैडम को सारी चीज़े दिखा देना आ दिखा दूगा सै मिस्टर मगरमच एक मिनिट से मैडम बात करेंगी आपका कट दफोन आई सेट कट दफोन कट कीजिए क्या कर रहे हैं पहले केमपस देखते हैं जी स्कूल केमपस के अंदर सेलफोन यूज नहीं करना चाहिए पता नहीं है क्या आपको ये रूल सबके लिए है ओके मैडम आप कर ले माया इदर देखो खून के दब्बे अपने तरीके से खुल एसे लैब में क्यों बुलाया होगा चल्दी करो कोशिच करीं हूँ शिवा माया चल्दी कोलो फास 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 नहीं खुल रहा है इस नॉपनिंग हड़ो ट्राय करो ये लो एक साथ ट्राय करें येस शिवा खूम्स है क्या कर रही हो स्वारी ए ब्लोक शिवा और माया ने तो लैप कहा था वेट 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 ये लो ये फोन ये नरेश का मोबायल है नंदिली मैम की डायरी में श्रीदर सर की फोटो श्रीदर सर की कपट में नरेश का लैप टॉप और फोन और तो और ये खोन से सना रुमाल आम ये श्रीदर अगर लाप्टॉप और फोन के लिए खून किया है तो इन में जरूर कुछ होगा लेकिन ये चीज़े इनके कवर्ड में है इससे ये प्रूव नहीं होता कि यही खूनी है वी नीड इस सॉलिड एविडेंस चाहिए चलो सबको बता देते हैं अगर अंदर कुछ नहीं करो इसे हमारे स्कूल की स्विविंग फूल में क्यामरा लगा कर रिकॉर्डिंग की है अब से मैं इसकूल में डाइपर लेकर आया करूंगा जाने की जरूरत ही नहीं है जलो मैं सोच भी निल सकता नरेश इतना घाटिया इनसान है उस जैसे इनसान से और क्या उम्मीद कर स अच्छा हुआ मैंने स्विम्मिंग जॉइनने की नंदेनी श्रिदर फोल्डर इसमें जरूर कुछ होगा कौन था यह गेंडा रेमन्ने के पता बाई बच्चों की जान लेके चला गया नंदेनी मैं बात्रूम में क्या कर रहे हैं हुआ सार शिवा पुम्दोन इहां क्या करेंव लाप्टों पक्किडो माया अपका करें लाप्टॉप में क्या है देखना होगा माया कहां भाग रहे है यह लोग मैंने कहां रुपचा वन्या तुम दोने को माय डालूगा अब हट सामने से दिवारों पर पेंट करवाईए हां मैं हम तयारी कर रहे हैं जल्दी हो जाएगा रहे सामने से इस्पेक्टर रहा रहा है तन्या आण से अर्य बर्दी समाल अपनी जाहिन सर्थ बचने कले बॉस वो आपका दोस्त है का ओ इचले डर रहे हैं मिलते सर्थ मैं आई हो और बारिश होने वाली है मैं आप चलका थोड़ा थग गई होगी कोल्ड रिंग्स कॉफी टी कुछ लेना चाहेंगी आप क्या मैंने आपसे कहा कि मैं टाइड हो मिस्टर चिंगम गोविंद राम यही है अमारे प्रिंसिपल गोविंद राम इनको शुगर बीपी तुमसे पुछाए शारूरत है वरना बेहोश होगी कुछ पी कर चलते हैं थीक है सब लोग शेयर कर लेते हैं लेकिन मेरी एक बात याद रखिए मेरे लिए मेरी डूटी फर्स्ट है आपक कॉसरी मैणम व्य दिस्टूर्स रखिटरेए मेड़ रॉब स्काथिन व्युछ निए सर प्रैक्टिस कर रह ऑन दो कैसी प्रैक्टिस क्रास्रा रह वो अरष्किश करा है हां यादाग यादाग Krashyal मेर से उर्क्टिस वह कॉरेडौर में कुछ तो करबड राम है मिर्स्टर यह कौन है कोच आहां कोच कोच दौर्णी के ट्रेडिंग देले वाले कोच हाँ ऐसा लग रहा है जैसे उनका खून कर देगा अब यह मैं नहीं भाग सकता उसको भार ही देख लेंगे आप मुझे तब से घुमा रहे हैं मुझे तो समझ में ही आरा के पद्दमीज भाई उपर कोई है अब इसे अंदर लेके चलते हैं चल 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 बेरूट सौरी मिस्टर गोविंद्राम आपका स्कूल बहुत बक्वास है मैडम लेकिन इस बर आपने मेरा नाम बल्कुल सही बुलाया अब पीजा तो खाया है निगे भारी कैसे हो गया ठालो या को अब कि दर जाला है बेब राट आप बिकरगी तुम प्रिंसिपल को क्यों नहीं बता रही हो सॉरी सर अराम से सॉरी सर गलती से टकरा गया मैं आप कौन है मैं मैं यहां का स्टाफ हूँ सर कहां जा रहे हो प्रिंसिपल सर ने बुलाया है तो भाग कि क्यों जा रहे थे थे थोड़ा अर्जेंट है अब कौन साल्विस है मेरे नम श्रीधर है सर तो वो कहां है आज वो कहां दो हुगा थे रहे हैलो हमेरा तो अब कहां कोई कहता है इर है कोई कहता है उँए आप यहां से भी जा सकते है और वहां से हुपड्ल है त्यंकιο च्छ आइया जय सर धरह में य्का का इन ने इसको दोने किया करों तुझे अअ पने एरिया में लड़की नहीं मिली मिली लगता है कोई आया है तश्रीप नीचे कर ले नमस्ते अलुबूड कस्ते अरे ये तो अन्ना है इडली वड़ा अन्ना नमस्ते नमस्ते अरे पाप्पे इंस्पर्टर मैंने कुछ नहीं किया है प्रिंसिपल सर नी बुलाया हूनी से मिलने जा रहे है यह एंथनी गॉंसदालविस कहां मेलेगा वहां से सीधा जाके नीचे चाहिए थर्ड फ्लोर के स्टाफ रूम में मिलेंगे थैंक यू यह वेलकम तुम कितने जर पोग हो स्रीधर सर नी नी नारेश का खून किया है वान मिनिट, आलेक्स मिल श्रीधर सरा और नरेश के बीच तनातनी चल रही थी वो इस वीडियो को लेने गए होंगे और नरेश क्लासरूम में अकेला होगा उट्थ, क्या लेटावा, उट्थ मैं चानता हूँ तेरा प्लान किया है, लैटप कार तब उसने लैटप देने से इंकार किया होगा मैं नहीं देने वाला माट ढलूँगा लैटप को हासिल करने के चक्कर में श्रीधर सर ने पैंसिल से नरेश का खोन कर दिया होगा और उसके बाद लैटप और मोबाईल ले लिया होगे किसी को पता ना चले इसलिए उन्होंने चुप चाप लैटप और मोबाईल को लाकर स्टाफ रूम के अपनी कबड में रख दिया होगा क्लास रूम में जाने से पहले ओफ के हुए सभी सिसी टीवी कैमेरास को अन कर दिया होगा उसी वक्त में नरेश से ये कहने गया था कि आज के बाद मुझसे कभी ना भीड़े आखिर तु चाहता क्या है इस दीसिस को तयार करने में मुझे पुरे जो साल लगे थे ये तेरी समझ में कहा आएगा क्यूकि तू और मैं बिल्कु नलग है नरेश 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 नंदीनी टीचर के लिए ही श्रीदर सर ने खून किया है इस लैपटॉप को प्रिंसिपल सर को दे देते हैं तभी सब को यकीन होगा कि कातिन हो अब तुम लोग बचकर यहां से नहीं जा सकते सुरारी तुने मैंने क्या कहा लाओ लैपटॉप मैं नहीं दूंगा सर् स्टूडेंस के लिए आपको एक रोल मॉडल होना चाहिए और आपने खून किया है और उसे चुपा भी रहे है यह चुपकर सर चिलाने से कुछनी होगा मा लिजी कि आपने खून किया है अरे यार मैंने उसका खून नहीं किया है मैं एक क्लास में उससे लाप्तव और फोन लेने गया था पर जब मैं वहाँ पहुचा तो वो पहले से ही मरा हुआ था इसलिए मैं लाप्टॉप और मोबाईल लेकर वहां से निकल कर नहीं किया है शिवा ये जूट बोले है खून बाहर के आदमी ने किया होगा मैंने अर्विन स्कूल के चेर्मेन को यहां देखा था वही कातिल होगा वो नहीं चाहता बाहर के हमें आयचो सर्टिफिकेट मिले शरा आयचो और नरेश कुन का क्या सम्मन्द है अरे यह बात मुझे नहीं मालूम और क्या मैं पागल उंचो से चाकु से मारूंगा चाकु से मैं तुम से यह सब बाते क्यों कर रहा हूं लाओ लाव लाव लाप्टा बूचे दो अरे तुम बढ़ा क्यों अब तुम्हें बचाने के लिए क्या हम पे इल्दाम लगा रहा है सासे चल रही है जिंदा तो है ना शिवा इन्होंने खून नहीं किया क्या खून ए चिल्ला हमात या चुपट नरेश का खून तो पैंसल से हुआ है लेकिन यह तो चाकु कह रहा तू भीना यहार कसम से पैंसल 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 ओपन करो पासवर्ड नरेश के फिंगर प्रिंट से भी फोन को ऊपन कर सकते हैं तो चलो क्लास चलते हैं हाँ तू यही रुक के सर का ध्यान रखना स्कोल में पॉलिस एनी प्रॉब्लम नहीं मैडम ऐसे कोई बात नहीं है पुरानी स्टूडेंट है आजाते हैं कभी मिलने के लिए इस्कूज मी मैं अब प्रिंसिपल है नो आइं नहीं मैं प्रिंसिपल रुकिये हाँ सॉरी मैडम मिस्टर शंकर राम आप कहेंगे तब भी क्या बात करना चाहते हैं आप देखे पहले इंस्पेक्शन होने दीजिए तब तक आप हमारे आफिस में इंतजार कीजिए सर अल्रेड़ी आदे गंटे से मैं आपके स्कूल में घुम रहा हूं यहां गॉन्जालविस कौन है यह मुछ वले भाई साहां मैं हूँ आप ही है आप से बात करने के लिए कमिशनर सर ने भेजा है मुझे फिकर मत कीजिए कमिशनर मेरा क्लासमेट था ऐसे ही पुलिस को भेजकर मुझसे पूष्टाश करवाते रहते हैं चोर पुलिस खेलते रहते हैं हम आप प्रोसीड कीजिए आपका टाइम बहुत कीमती है मैडम आई तुड़ेंट को थपड़ मार कर टॉर्चर किया था नहीं से मैं तो हैंडशेक करने से डरता हूं सर मैं मारता नियू मैं ऐसे रहता हूं सर आप यह गॉंजल्विस ना नहीं नहीं मैं आपको मेरा पूरा नम बताता हूं वह है जॉन जानी जनार्धन लेकिन प्यार से मुझे यह गॉड़जिला कहते हैं आप एंथनी गॉंजल्विस को ढूंड रहे हैं ना सर वह अभी लाइबरी में बैठकर चाय में बिस्कित दुबाकर खा रहे होंगे आप वहां जाकर ढूंडिये ना डूंट वेस्मा टाइम लाइबरेरी में चाय पी रहे हैं एक मिनिट सर ला का करे समझ्यार यहां रख देते हैं अभी ठीक है आउ सर थोड़ा सेर करके आते हैं पहले में टॉइलेट कर लेता हूँ सौरी सर ओपन हो गया नंबर किसका है किसे पता चलीगा इस नंबर कुट्रू कॉलर में डाले तो पता चल जाएगा अब ही देख्ते हैं अब ही थै इंदूलेखा अब ही इंदूलेखा कौन है डूस्ट्रार एक प्लान है इंदू लेखा को नरेश के फोन से एक मेसेज भेजो अगर वो क्लास्रूम में दोबारा आती है तो वही किलर है हलो इंस्पेक्शन चल रही है क्यों फोन किया है बताओ क्या बात है सर क्लास में नरेश की लाश है किसी ने उसका खोन कर दिया है लाश का क्या करूं सर कय सर मैं इदे मार रहा हूं मैडम समझा करो माया वो किसी भी लॉजिक से ख्लास रूम में नहीं आएगी शिवा मुझे अभी समझ आया अगर खुनी आदमी होता ना तो नरेश को मारने के लिए पैंसल का इस्तमाल नहीं करता इसका मतलब ज़रूर किलर लड़की ही है वो ज़रूर आएगी तुम देखना अरे सवारी का स्टेशन कहा है वो ज़रूर आएगी ट्रस्ट मी जिस्ट व तुम जो बोल रहे हो मैं बिल्कुल लहीं करूँगी हाथ अटाओ लुच्छे लफंगे तुम्हारी बचे से मेरी जिन्दीकी खराब हो गई क्यों मुझे टॉच्चर कर रहे हो मैं पढ़ाई पे कॉन्सेट्रेटी कर पा रहे हूं तो हमने मुझे बर्बात कर दिया ए रुक छोड़ो मुझे किया जा रही है प्लीस मैं तुम्हारी आगे हा लाइं तुम यहां क्या कर रहे हो कुछ नहीं बेबी दीदी ने गल्ती किया ना बस वही समझा रहा था नो यू अर लाइंग मेरी दीदी बहुत अच्छी है नहीं बेबी दीदी आप चलो प्लीस आप रो मत उसे ले के मत जाओ कह रहा हूं ना दीदी आप रो यह मत मैं प अच्छी हूं ना पिलीस आप रो यह मत रहा हूं अच्छी मत रहा हूं अच्छी हूं तुम जो बोलोगी मैं करेंगी तुम आप रहा हूं पहले ही मां जाती ना यह बात किसी को मत बताना क्योंकि इससे हम दोनों में भूल कर मारा है हमने हाँ तुमने मेरी बात मान ली होती तो मैं ऐसे पाणी में क्यों भीगता इससे पहले हमें कोई देख ले चल्व दिव्या चोटी सी बच्ची थी वह बहुत क्लोस थी मुझे दीदी कहकर बुलाती थी दीदी आम दोनों बहुत मस्ती करते थे इस नरेश ने उसे मार डाला और दो साल से मुझे ब्लैकमेल कर रहा है कि मैं किसी को ना बता हूँ और ये बात मुझे मन ही मन में खाये जा रही है माया सर नमस्ते आप यहा हां मुझे देखके डर गया तुझे मैंने पढ़ा लिखाकर बढ़ा किया लेकिन पैसे खाने के चकर में मुझे भूल गया워서 क्रें मैं एक टीचर हूँ मैं किसी भी स्कूल में जाकर पड़ा सकता हूं घ्म मेरा है मैं जहां चाहूँ वहां जाकर इसका कर सकता हूं ग्यान के बाद अब तुम मुझे सिखाएगा मुझे ग्यान मत सिखा तू है अरे जल्दी फोन उठा अरे कोई आरा से हैं यह कौन है यह क्या कर रहा है सौरी सेर आपका स्टेशन आ गया अरे करके आता हूं अब तो नहीं रुक रही कि अरे खुल जा सिमसिम दुनिया क्या सबसे बड़ा सुकून है यह बापा इसने भी नहीं मारा तो फिर किसने मारा होगा अबे थीसेस पेपर चुराने के लिए इको मार डाला अबे तु मैंने से नहीं मारा तु चुप कर तो इसने मारा होगा तुझे वहां रुकने के जा सटल क्या इंदू लेखा भी खुनी नहीं है पेंसल का इस्तमाल क्यों किया मोटिफ क्या हो सता है और इंस्पेक्शन वाले दिन ही मुड़ किया कुछ समझ नहीं आ रहा है कही नरेश का मदर सौम्य नहीं तो नहीं किया या गौडजिला सर ने कौन ऐसा कर सक्ता है काति गया से और पेंसल काइस्तमाल क्यों किया कुछ समझने आ रहां इंस्पेक्शन के ही दिन के और पेंसिल का इस्तमाल क्यों क्यों गी या शिवा स्पोर्ट्स डे वाले दिन गोपी ने कोलरिंग पी थी और वो बेहोश हो गया था तुम यह पता लगाओ कि उसे वो कोल रिंग किस ने दी थी ओके ओके पर तुम क्या करने वाली हों मैं लाइबरेरी में पता लगाऊंगी तुम जाओ कहीं माया ही तो कातिल नहीं है मैडम हम उस तरफ चलते हैं वहां क्या स्पेशल है अल एसी क्लास्रूम मैम ओ एसी क्लास्रूम येस मैडम मैडम क्या हुआ रिवर्स गेर में क्यों गई क्या हुआ दिस शिवास क्लास्रूम राइट येस येस ट्वेल्थ ए लेट्स को इन मैडम थामा मैडम रुकी मैडम उच्छे शिवा से मिलना है अरे क्लास में तो कोई नहीं है प्रोजेक्टर चल रहा है बिजली की इतनी बरबादी हो रही है इस क्लास में क्लास्रूम बहुत ही नीट एंड क्लीन है मैंने उन्हें क्लीन करने को कह था और उन्हेंने क्लीन कर दिया अच्छा आपके कहने पर क्लीन किया है सफाई होनी चाहिए पर आपके कहने पर नहीं रहे जो बोजा कोई आरा है रहे योग इसको ले जा रहा है है भाई हम तो योजवरियों के मारने आये रहे यह स्टोर रूम है के लास को स्टोर करने का रूम है सर प्रिंसिपल सर ने कहा है कि स्कूल में इंस्पेक्शन चल रहा है इसलिए बेल बजने के बाद भेने यहीं रोके रखें इन्हें क्लास्रूम में ना जाने दें गंडी बजने पर भी जी सर कौन है यह अरे दो मिंट रूको या स्टोन करते हैं तीन दिन से परेशान हो ग स्पोर्स दे वाले दिन हां हां याद है कोल्डरिंस तुम्हें किस ने दी थी माया श्रीनिवासन मेरा नाम मेरा नाम मालकुडी रेस इसका मतलब इस बुक के भी बहुत सारी कॉपीज होगे के लिखायद रशार ने तो ने दिया थी लेकिन थी स्टुडंस को वह कोई रिंस बाठने के लिए कि लिए इसने दी थी वह मुझे याद महारा श्यवा वोग याद ने दी थी पेंसिल, कम ओन, पेंडिंग, इसका मतलब, हाँ, याद आया, के असर नहीं स्नेक सरेंज किये थे, इंस्पेक्शन के वक्त तुम यहां क्या कर रही हो, टीचर की गयर मौझूद्गे में कम्प्यूटर को एक्सेस करना गलत बात नहीं जानती, जानती हो, सर, लेकिन क्लास में ना होकर, आप यहां क्या कर रहे हैं, शोट भी चेंज कर ली, ओ, मुझ से इंटरोगेशन, ऐसी एक और किताब लेकर, आपने एक साल से उसे अपने पास रखा है, इसमें विलिन अपनी प्यारी बिल्ली को पैंसल भोग कर मार देता है, मैंने एक हिताब पढ़ी है, मैं जानती हूँ, नरेश का है, नरेश, या उसकी डेड बॉड़ी, तुम बेकार की बात कर रही हो, स्विमिंग पूल में अपने नरेश को जहर देकर मार ना चाहा, लेकिन वो बच गया, पर मौका मिलते ही उसे मार डाला, तुछित्व, आये मेडम, पहले लाइबरेरी में चलते हैं, वाइ, क्योंकि पूरे स्टेट में हमारी लाइबरेरी सबसे बड़ी है, माया, तुम यह ठीक नहीं कर रही हो, बताओ, नरेश कहाँ है, माया, तुम नहीं समझोगी मैंने यह क्यों किया, माया, कहाँ है, आप गलत करें, सूर, है, नुका छुपी के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, नरेश कहाँ बता, मेरे सवाल का जवाब दे, माया, रुप जाँ, माया, आप प्रेक्शन खतम होने से पहले मुझे नरेश की बड़ी चाहिए, बाया, बाया, रुप जाओ, तुम मुझे बचकर बाद में सखोगी मारा, औरेश मे बच करे कि इजश अभाद का ध्रेक्न घए में गसे धने हला हाँ, पास आढ़क्त रहिए और G FC ऑाद का इस वाँ झाल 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 यहां से बच कर तू बाहर नहीं जा सकती माया कान खोल कर सुन ले कब तक शुपोगी वह чईग आटी कर से लेंग figure धर घńsk कर सकती कंहीं खूएएएएए भाटी कर सारी चाएएएएए नहीं लेसक Τ travaille ऑयाँएएएएएएएएएएएएएएएएएद यहिवव俑 दमाटी एधूएएएएएएएएएएएएए Phillips तो तुम तोनों को जिन्दा नहीं छुड़ी गए अब तुम भी नहीं बचोगे छोड़ना मत छिवा इसे जाना बना देना गेन करना चाहिए कितनी डस्ट है इस कमरे में पहले चेकर जीए सांस चल रही है के नहीं सांस में चल रही है माई गॉड़ कौन है श्रीडर स्कूल का टीचर है मैडम यह कौन है यह अरविन स्कूल के चेर में नहीं है अब यह कर रहे हैं अब मैडम को हेलो बोलने आया हूँ और वह कौन है यह कैमेस्ट्री के चोड़ना भगवान यह स्कूल है या मुर्दा घर दर्वाजा खोलते ही इतनी सारी लाश है आपको इसके बार में नहीं पता था मुझे कैसे पता होता मैं तो आपी के साथ में हूँ यह तो श्कूल के बगल वाली बस्ती का मुन्ना है शायद यहां पर चूला लगाने आया है क्या हो रहा है यहां पर मुझे तो प्रट टर लग रहा है अरे सर एंबिलोंस की बुलाईये नो नो फिर्स पॉल दे पॉलिस अ आपने सब्सक्राइब करें चोड़ना चोड़ना है यू फेल्ड कटम हो गया सब कुछ कटम हो गया एक तीचे होने के बावजूद आपने स्टूडेंट की हत्या क्यों की एक्टर रमाकांत और आपके बीच में कोई पर्सनल प्राबलम थी इसलिए आपने उनके बेचे को मार दिया क्या यह सच है और हमें यह भी पता चलाए कि आपको स्टूडेंट नरिश बिल्कुल भी पसंद नहीं था इसलिए अपने उसे भी मार दिया सच क्या है यह बताईए लोग किसी की मौत हो जाने के बाद ही शिट समाज में गरीब इनसान के कोई कीमत नहीं है इसी स्कूल में दो साल पहले एक छोटी सी बच्ची स्विमिंग पूल में मर गई इसकी तो आपको खबर ही नहीं होगी अगर उसी हाथसे की किसी बड़े निज्च पेपर में हेडलाइन बनकर आप सब के सामने आई होती तो आज मैं आपके सामने इस तरह मुझिरिम बनकर ख़ड़ा नहीं होथा मेरी मेरी पेटी दी लिए उसकी क्या गलती थी पताई है पापा पापा लेट हो रहा है कम फास्ट वाउ पापा यह तो मेरे जैसी है मेरे को नहीं खाना तीरी बचाओ क्या गुलती थी उसके बताई है बोली है हमारी बेटी के बिनाव हम लोग जी नहीं पा रहे थे इस अदमे की वज़े से मेरी पत्नी भी मुझे छोड़कर चली गई इस सब के जिम्मेदार उस नरेश को मैं ने मार डाला मैं अपनी बेटी और अपनी पत्नी की मौत का बदला लेना चाहता था उससे मुझे इस बारे में जिस दिन पता चला उसी दिन मैं उसे मार देता लेकिन मैं दो साल से सही वक्त का इंतजार कर रहा था मेरी आखों की सामने होते हुए भी मैंने उसका कुछ नहीं किया नरीश अपने पैसे की ताकत के बल पर हर गलती चुपा देता था स्कूल की कई लड़कियों की जंदगी परबाद कर चुका था उनकी जंदगी से खिलवार कर रहा था मैंने सोच लिया था कि उसे इसकी सजा जरूर दूँगा मेरे बास और कोई रास्ता नहीं था स्कूल मैनेजमेंट उसकी गलतियों पर परदा डाल रहा था और मैं इस बात को उजागर करना चाहता था अपनी गलतियों को छुपाने वाला मैनेजमेंट इस बात को भी छुपाएगा मुझे पूरा यकीन था इसलिए मैंने ISO के इंस्पेक्शन वाले दिन को ही चुना मैं जानता हूँ मेरे इस काम से समाज में कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं आ जाएगा क्योंकि अभी भी हमारा समाज और सिस्टम करप्ठ है तो आपको और क्या परिशानी है परिशानी मुझे ही नहीं है सब को है इसी स्कूल ने किसी लड़के को बिना वज़े टीसी दे दी और उसने अपने सुईसाइड नोट में लिखा कि ये स्कूल उसकी मौत कल कर मर गई वो आठ साल की थी किसी ने नहीं पूछा क्या ये उसके मरने की उम्र थी हमारी स्कूल की इतनी बड़ी इमारत है जिसमें से तीन एकड़ जमीन कबजा के हुई है अगर इन में से किसी एक भी गलती पर किसी ने आवाज उठाई होती ना तो उन गुनाओं को रोक आरे माबाप अगर नामी स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाएंगे तो सोसाइटी में उनका मान सम्मान बढ़ जाएगा ये गलत फहिमी है उन सबको और स्कूल वाले इसी बात का फाइदा उठा लेते हैं मुह मांगी रकम बसूलते रहते हैं खुन चूसते रहते ह माबाप का एजुकेशन अब कोई सेवा नहीं है रेस हो गई है अब फिस कलेक्शन की रेस लगी है इमारते खड़ी करने की रेस लगी हुई है ये सब चीजें दिखा कर ही मासुम लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है पता नहीं ये रेस आखिर कहा जाकर खत्म होगी यह जाना तो लोग गुरुओं को भी खरिदने में लगे होें ना जाने क्या होगा इस देश का पताने क्या होगा आज भी हमारे देश में ऐसे बच्चे हैं जिनके पास पैसे नहीं होते हैं वो दस किलो मिटर चल कर स्कूल जाते हैं खुद मैने अपनी आखों से देखा है उन्हें भी सपोर्ट मिलना चाहिए ताकि वो कुछ हासिल कर सके देश के लिए कुछ कर सके आप सबसे मैं एक बात कहना चाहूंगा शिक्षा को व्यापार मत बनाईए मत बनाईए प्लीज are you interested in space, science, astronomy? yeah yeah why not just a friend talk to her it's okay you know I'm learning Japanese my friend is waste of time she'll keep on calling excuse me just a second call Maya what are you doing I'm having coffee with the alien this is not alien झङसे सक्ते हैं तुम आचानक यह कैसे ली तुम्हा दिए में ताइम वेस्ट हो। उ मतलब मैं यहां यहां रहता क्ाल यह इंद नहीं आ सकती हो मतलब मेरे अंकल यही पर रहते हैं अंकल कया रही हो ही जा फेम पीछEC comparing दस है अ की आल था टॉक पर फंसड़ को झाल झाल